So hello and welcome guys, आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं GTA 5 का Mega Ramp challenge, जिसमें हमारे पास होने वाली हैं SUVs versus sports and super cars, जिसमें हमें ये देखना है कि सबसे ज़्यादा दूर तक कौन सी जा सकती है। जंप होने वाला है कुछ ऐसा, स्पीड बूस्टर्स लगा दिए गए हैं, कोई स्पीड में कमी आने वाली है नहीं। भाई जंप हुआ ऐसा और लैंडिंग होगी ऐसी। भाई एक एक गाड़ी को हमने ऐसा कचूमर बनाया ना जिसकी कोई हद नहीं है। अब बस मज़ा ही आ जाने वाला है। वीडियो पूरी लास्ट तक देखना। और भाई ये वाली बहुत गंदी गिरी थी। और भाई ये है इस गेम की सबसे प्यारी कार लैम्बोर्गिनी टर्जो। इसका जंप देखने के लिए आपको लास्ट तक वीडियो देखना पड़ेगा। भाई अब हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना रैंप जंप चैलेंज, जिसके लिए सबसे पहले मैं एक SUV लेकर निकल पड़ा हूँ। कलर चेंजिंग वाला जो ऑप्शन है ये मैंने मोड्स में जाकर ही चेंज किया है। अगर आप लोगों में से किसी को नहीं पता कि ये चेंज कैसे होता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, मैं उसको ज़रूर बता दूंगा कि ये कैसे चेंज होता है। तो भाई पूरे रैंप पर स्पीड बूस्टर्स मैंने लगा दिए हैं। 300 की स्पीड थी जब इसने ये रैंप टच किया था, और अभी 240, 250, 245, 244, 200, भाई 244 की स्पीड पे इसने रैंप से जंप कर दिया है। एंड अब देखने की बात है कि ये कितनी दूर तक जाती है। भाई जब ये कूदी थी बादल ही बादल थे, बादलों के ऊपर थी और ऑलमोस्ट आधा अर्थ मेरे को दिखाई दे गया था। तो भाई रैंप हमारा बहुत ज़्यादा ऊंचा है। वापस चलते हैं रैंप पर। भाई पिछली वाली गाड़ी में बिल्कुल आग लग गई थी गिरने के बाद, इतनी गंदी फटी थी वो कि उसमें आग लग गई थी। भाई अब मैं लेके जा रहा हूँ फार्मूला वन की एफ वन रेसिंग कार, जिसको रियल लाइफ में तो बहुत फास्ट माना जाता है, बट पता नहीं क्यों ऐसा मुझे लगता है कि GTA 5 में इसकी कोई इज्जत नहीं है यार। पिछली कार जो हमारी SUV थी उसने 300 पार कर दिया था स्पीड रैंप टच करने से पहले। भाई ये थी 250 पर, मतलब ये SUV से भी 50 किलोमीटर की स्पीड पीछे है। थोड़ा सा अजीब लगता है सुनने में, बट हाँ भाई GTA 5 में यही सच है। तो भाई अब हम लेने वाले हैं जंप, और भाई जंप बिल्कुल लिया है स्ट्रेट और भाई बिल्कुल तीर की तरह गई है। भाई मज़ा आ जाता है ऐसा जंप देखने का। भाई बादल धीरे धीरे छटते हैं और फिर आपको पता चलता है कि आप कहाँ गिरने वाले हो। पर स्पीड के अकॉर्डिंग जैसे मैंने बताया था स्पीड कम थी, तो भाई ये गिरी है बहुत पहले, और भाई SUV बहुत आगे जाकर गिरी थी। अभी तक हमें नहीं पता कि हमारी नंबर वन कार कौन सी होने वाली है। तो भाई इसके लिए मैं नेक्स्ट कार लेकर जा रहा हूँ SUV। भाई SUV और स्पोर्ट्स कार दोनों के बीच में कंपैरिजन है, तो एक एक करके हम लोग दोनों का यूज़ करेंगे। भाई SUV लेकर हम लोग निकल गए हैं आगे की तरफ, फुल स्पीड में जा रहे हैं। भाई अलग ही बेस बूस्टर चल रहा है इस पर। थोड़ी सी लड़खड़ाई गाड़ी, बट उसमें हमारी कोई गलती नहीं है, लड़खड़ाई तो लड़खड़ाई, बट ऐसे ही करना पड़ेगा भाई। लेकिन 246 की स्पीड पे इसने फाइनल जंप किया, जबकि फर्स्ट जो कार थी हमारी उसने 244 पे किया था। ये उससे तेज़ है तो उससे आगे भी जानी चाहिए। अगर ये उससे आगे जाएगी तो क्या ये इतिहास बनाएगी? और भाई जैसे इसका जंप हुआ है ना भाई, इतिहास तो इसने बनाया है क्योंकि उससे काफ़ी आगे जाके गिरी थी, और इतिहास के साथ साथ इसने अपना भूगोल भी बदल लिया है, क्योंकि भाई पूरी की पूरी शेप चेंज हो गई गाड़ी की। भाई अब इस प्यारी सी कार को लेकर हम लोग जाने वाले हैं जंप करने के लिए। ये आती है सुपर कार की रेंज पे। हमारे पास स्पोर्ट्स कार भी है जो पीछे की तरफ खड़ी हुई है। नेक्स्ट हम लेके जाएंगे स्पोर्ट्स कार। स्पोर्ट्स कार या SUV अभी डिसाइड करते हैं, बट भाई इसकी स्पीड बहुत ही अच्छी है। 270 की स्पीड पे रैंप पर है, 264, 263, 261, 260 कम होती जा रही है। 258 की स्पीड पे इसने कर दिया है जंप, जो कि पिछली कार से 10 किलोमीटर ज़्यादा है।
भाई क्या ये होने वाला है, बहुत ही लंबा जंप भाई मज़ा ही आ जाएगा अगर सबसे लंबा हुआ तो। भाई ये है सबसे लंबा जंप भाई जो इसने फ्लिप मारा है, सिर्फ इंजन में आग लगी, बाकी सब ठीक था। अगर भाई वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो कर देना लाइक। तो भाई ये वाली वीडियो बनाने में ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है भाई, टर्जों को बचाओ, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है ये वीडियोस बनाने में। तो भाई प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो कर देना लाइक। ऐसी वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी बनाता रहता हूँ। तो भाई अब मैं लेके निकला हूँ टेम्पो ट्रक, जिसकी टॉप स्पीड अभी 218 दिखाई दे रही है मुझे, 210, 200, 200, 190। भाई 190 की स्पीड पे ट्रक कूदा है, तो क्या ये एफ वन रेसिंग कार से भी पीछे गिरेगा? क्योंकि वो भी 200 के आसपास ही कूदी थी भाई। लेकिन नहीं यार, एफ वन रेसिंग कार ये आसपास गिरी हुई थी दूसरे रोड के पास, और भाई ये तो उससे काफ़ी आगे गिरी है। मतलब एफ वन रेसिंग कार में ही दिक्कत थी कुछ। तो भाई फिलहाल ये SUV, अगर आपने मेरी पुरानी वाली वीडियोस देखी तो सबको याद होगी भाई ये SUV सबसे ज़्यादा दूर जाती है। पोर्शा है ये, पोर्शा की SUV कार है भाई, इससे ज़्यादा दूर कोई गाड़ी नहीं जाती है और इसने आज तक के सारे रिकॉर्ड तोड़े हैं और भाई सारे जंप जीते हैं। सो लेट्स सी क्या होने वाला है। 280, 278, 273, 270, 268, 267, भाई 263, 262 की स्पीड पे इसने कर दिया है जंप, जो कि अभी तक का सबसे ज़्यादा है। जंप करते टाइम का जो रिकॉर्ड है वो सबसे ज़्यादा यही है। तो भाई इस रिकॉर्ड के साथ क्या ये सबसे लंबा जंप लगा पाएगी? भाई अभी तक तो है। और हाँ ये, अरे भाई ये क्या हुआ भाई, ये गाड़ी सबसे आगे गई थी, इसके साथ मैं नाइंसाफ़ी नहीं होऊँगा, इसको आगे लेके जाऊँगा। ये बिजली के तार के ऊपर गिरी और इसको वापस पीछे फेंक दिया गया। भाई जंप होने से पहले आप सबको पता था कि सबसे आगे जाने वाली, तो ऐसे तो मैं नहीं होने दूंगा। भाई गाड़ियाँ हो गई हैं थोड़ी सी ज़्यादा, इनको मैं थोड़ा सा ठिकाने लगा देता हूँ। तो भाई SUV को लेके जाएंगे ठिकाने लगाने के लिए, क्योंकि आसमान से कुदाना है। और भाई आसमान से कुदाएंगे तो भाई बारिश तो होगी ना गाड़ियों के पार्ट्स की। भाई 267, 263, 261, 258, 257, 256, 254, भाई 252 की स्पीड पे इसने कर दिया है जंप। और भाई बादलों को छटने का करेंगे वेट और फिर देखेंगे कहाँ जाकर गिरने वाली है। भाई जंप के बाद ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट नंबर 3 पर गिरी है, ऑलमोस्ट नहीं 3 पर ही गिरी है। अंजर पंजर हो गए ढीले और लग गई है आग। भाई अब मैं क्या लेकर जाऊँ, SUV नहीं, अब मैं लेकर जा रहा हूँ भाई एक स्पोर्ट्स कार, जो कि सुपर कार नहीं है और SUV नहीं है। ये सेडान कार जैसी देखने में लगती है और भाई इसको लेकर हम लोग जाने वाले हैं जंप करने के लिए। और भाई इसका जंप होना चाहिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन, तभी आएगा मज़ा। और भाई इसका जंप भी देखने के लिए बनता है। 240 की स्पीड है, 238, 236 और भाई 236 की स्पीड पर भाई साहब ये जो दूसरे एंगल से देखने का जो मज़ा है ना यार, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा, अच्छा व्यू देता है एक, भाई बहुत मज़ा आता है। भाई ये थी हमारी बहुत ही बढ़िया जंप। गाड़ी तो खैर फट गई, आग लग रही बहुत भयंकर, लेकिन रोड के बीच में छोड़ दूंगा तो ट्रैफिक लग जाएगा, इसलिए साइड में कर देता हूँ। जिम्मेदार नागरिक बोलते हैं इसको।
भाई फिर से आ गई है SUV, बहुत ही बड़ी और भारी भरकम कार है, लेकिन हैंडलिंग से लगता है बहुत फास्ट भी है। 220, 240, 260, 280, भाई 300 की स्पीड इसने रैंप को टच करने से पहले पार कर दी। भाई मुझे लगता है SUV सबसे ज़्यादा ताकतवर कारें दिखाई गई हैं यहाँ पे, और SUV ही है जो कि सब कुछ कर रही है। भाई जंप के बाद तो मज़ा ही आ गया, बिल्कुल तीर की तरह गई है गाड़ी, बादलों को हटाते हुए बस नीचे जाना है और देखना है कि कहाँ जाकर गिरने वाले हैं। और भाई ये तो पेड़ में उलझ गई है और लेकिन नीचे पहुंची है तो आग लगी हुई पहुंची है। फिर से हम लोग उठाएंगे sports car, not super car. और भाई कलर चेंजिंग का जो एक्सपीरियंस है वो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। आपको वीडियो में देखकर कैसा लगता है ज़रूर बताना। और क्या आप जंप के साथ साथ इसका कलर भी नोट कर पाते हैं कि चेंज हो रहा है, या आपको लगता है कि भाई ये पता नहीं कौन से कलर की गाड़ी चली थी, कौन से कलर की गिर रही है, पता ही नहीं चल रहा है। और भाई ये था इसका जंप, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन जंप, मज़ा ही आ गया देख के। और भाई वाह, इसको भी साइड में खड़ी कर देते हैं। भाई ये जिस कलर से उतरा है ना, ये ग्रीन कलर बहुत प्यारा लगता है मुझे। तो भाई अब हमारे पास आ जाती है ये जी वैगन टाइप की कार। जी वैगन कम और ये पुरानी वाली टाटा सुमो ज़्यादा लग रही है। इसको टाटा सुमो ही समझते हैं कि जी वैगन तो फिर बेइज्जती हो जाएगी। जी वैगन की नहीं, टाटा सुमो की। तो टाटा सुमो हमारी ज़्यादा अच्छी है क्योंकि टाटा है ना यार। ये वैगन वैगन तो वैगन आर जैसे निकलते हैं, फिर टाटा इज़ बेस्ट, रतन टाटा जिंदाबाद। तो भाई ये गाड़ी जा रही है बिल्कुल सही 220 की स्पीड में, 222, भाई 209 की स्पीड में इसने किया है jump. And I am sure ये ये यूएस की किसी भी एफ वन कार से तो बहुत ज़्यादा आगे जाने वाली है। तो भाई ये गाड़ी भी जा रही है बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत सही जंप के साथ। भाई इसने भी कर दिया है जंप। गाड़ी का कचुम्बर तो निकल चुका है, लेकिन भाई अंदर बैठे हुए बंदे को कुछ नहीं हुआ। टाटा की गारंटी बोलते हैं इसको, सेफ्टी की पूरी गारंटी। भाई ये थोड़ी थोड़ी टाटा हैरियर जैसी लग रही है, और टाटा हैरियर है नहीं है क्योंकि इंडियन कार्स मैंने अभी इंस्टॉल नहीं की है। अगर आप लोगों को पता है कि भाई इंडियन कार्स इंस्टॉल करने की सबसे बेस्ट वीडियो कौन सी है, सबसे अच्छा किसने गाइड किया, तो प्लीज़ मुझे अपने कमेंट सेक्शन में उसका लिंक देना। मैं इंडियन कार इंस्टॉल करके नेक्स्ट जो चैलेंज है इंडियन कार्स का करने वाला हूँ, पर मुझे ना समझ नहीं आ रहा किसकी करूँ। तो ये है हमारा अगला जंप, और अगले जंप के बाद भाई ये जा रहा है बिल्कुल बादलों के ऊपर से। भाई बहुत ही सही जंप था ये, और पत्थर के ऊपर गिर के भाई इसमें लग तो गई है यार, पर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उसको सीधा करने का। भाई सीधा करके मैं आ गया वापस रैंप पर। अब स्पोर्ट्स और सुपर कार रह गई हैं ज़्यादा और भाई बाकी कार रह गई है कम। मैं सोच रहा हूँ SUV है ना, अब कैंसिल कर देते हैं। SUV छोड़ के अब हम सिर्फ स्पोर्ट्स कार पे ध्यान देते हैं और सुपर कार पे, क्योंकि बोरिंग नहीं करना है, पूरा लंबा खींचेंगे फिर, इससे अच्छा स्पोर्ट्स और सुपर कार पे इसको एंड कर देते हैं। पर ये सुपर कार तो बहुत ही ज़्यादा जानदार लग रही है। 255 की स्पीड है, 250 की स्पीड, 249, 257, भाई 243 की स्पीड पे इसने किया है final jump. And I don't think ये बहुत ज़्यादा आगे जाने वाली है, लेकिन हाँ ठीक ठाक आगे चली जाएगी।
गाइस मैं तो वेट कर रहा हूँ लैम्बोर्गिनी टर्जो के जंप का, जो कि बहुत ही ज़्यादा जानदार होने वाली है। तो ये भी वहीं गिरी है जहाँ पे पिछली वाली गाड़ी गिरी थी और भाई इन दोनों को सेटअप करना साथ में ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक है। अब आ गई है फिर से हमारी स्पोर्ट्स कार और भाई इसके बाद हमारे पास बचेंगी तीन सुपर कार्स, स्पोर्ट्स कार नहीं बचेगी इसके बाद एक भी। गाइस अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो आपने ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट वीडियो देख ली है। Thank you so much for giving this much of opportunity. बहुत ही अच्छा लगता है जब कोई इतना अप्रिशिएट करके जाता है। अगर इतना अप्रिशिएट कर ही दिया है तो प्लीज़ वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और भाई वीडियो को शेयर कर देना अपने उन दोस्तों के साथ जो कि जंपिंग जैक वाली वीडियोस पसंद करते हैं, GTA 5 से रिलेटेड बेसिकली। तो भाई ये है हमारा जंप और भाई इस, इस सुपर कार ने ना, इस स्पोर्ट्स कार ने बहुत तगड़ा जंप दिया है। एक भी कांच नहीं फूटा इस बार, नहीं एक कांच फूटा था। अब हमारे पास बची है तीन स्पोर्ट्स कार, तीन सुपर कार, स्पोर्ट्स कार हो गई है ख़त्म। भाई टर्जो को चलाएंगे सबसे लास्ट में, तो भाई पहले मैं ब्लू वाली ओपन कार लेके जाऊंगा और इस ओपन कार के साथ मैं करने वाला हूँ कुछ धमाल। तो उस धमाल को कंप्लीट करने के लिए भाई मैं इस कार को लेकर निकल गया हूँ। बट इनके साथ ना, इन कार के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि आपको नहीं पता होता है कार कितनी नीचे है और क्या ये जंप कर पाएगी या रैंप से टकरा जाएगी। इस बात का सबसे ज़्यादा डर मेरे को लग रहा है टर्जो के साथ। अगर टर्जो का जंप हो गया तो भाई बहुत ही तगड़ा होने वाला, अगर नहीं हुआ तो भाई वो अटक जाएगी और सिर्फ नॉर्मल रैंप ही कर पाएगी। बट I am sure फिर भी बहुत सारी गाड़ियों से अच्छा कर लेगी वो। तो भाई ये हम जा रहे हैं बिल्कुल स्ट्रेट और भाई जैसे ही हम लोग गिरे भाई इसका कचूमर निकल गया गाड़ी का, ख़त्म है गाड़ी बिल्कुल। क्या लेके उड़े और क्या लेके उतरे समझ ही नहीं आ रहा। सेकंड लास्ट गाड़ी है और ये हमारी सुपर कार, सुपर से भी ऊपर। और भाई इसकी जो स्पीड है वो 300 तो बहुत आराम से टच हो जाती है। 330 की स्पीड पे इसने रैंप पे चढ़ाई स्टार्ट की है। 280 की स्पीड, 276, भाई 270, 268, भाई ऑलमोस्ट सारी गाड़ियाँ ना जो टॉप स्पीड वाली थी दो सौ चौंसठ के आसपास पे उन्होंने जंप किया है, इसने भी दो सौ चौंसठ पे किया है। बट भाई इन गाड़ियों का वजन होता है बहुत ज़्यादा, SUV के आसपास ही होता है, बल्कि SUV से ज़्यादा भी निकल सकता है, तो इसलिए ज़्यादा आगे नहीं जाती हैं। लेट्स सी ये कहाँ तक जाती है। और भाई ये गाड़ी, ये गाड़ी हमारी बन जाती है अभी तक की सेकंड नंबर की कार, क्योंकि बहुत तेज़ थी। और अब आपकी, हमारी और हमारी सबकी फेवरेट कार लैम्बोर्गिनी टर्जो, इसको पीछे से लेकर जाएंगे भाई। लेकिन लग रहा है कि इसमें कोई दिक्कत होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर मिट्टी ऑलरेडी ऐसा लग रहा है घुस रही है, इतनी नीचे कार है ये कि रैंप में शायद दिक्कत हो सकती है। बट कोई नहीं, हमारा काम है ट्राई करने का और आपका काम है भाई देखने का। देखना ज़रूर। और भाई ये, ये, ये जिसका डर था वही हुआ, रैंप पे टकरा गई। और भाई देख रहे हो नीचे उतरते टाइम भी दो बार टकराई है। भाई इस गाड़ी की स्पीड, इसकी गाड़ी की हैंडलिंग भाई बहुत ही ज़्यादा जानदार है। और भाई अब क्या ही बताऊँ आपको, बहुत मज़ा आता है इस गाड़ी को चलाने में, लेकिन रैंप ने कर दिया धोखा फिर से। यहाँ से हमें अपना रैंप स्टार्ट करना पड़ेगा, ना कि पीछे से, because हमारी गाड़ी सीधी यहाँ पे हुई है।
भाई 240 की स्पीड पे हम लोग चल रहे हैं, दो सौ बयालीस, दो सौ सैंतालीस, दो सौ पैंतालीस, भाई दो सौ पैंतालीस की स्पीड, दो सौ पचास। भाई नाना करते हुए भी 250 की स्पीड इसने पकड़ ली, वो भी रैंप के ऊपर चढ़ने के बाद। भाई बहुत ही शानदार कार है और इस गेम की सबसे तेज़ कार है ये, अमेजिंग कार। तो इसका जो जंप होने वाला है वो जंप होने वाला है बिल्कुल यहाँ ट्रेलर के पास, और भाई यहाँ पर हुआ इसका जंप। स्टिल ये कार अभी भी नंबर पाँच या छः पर है, जबकि इसको पूरा रैंप मिला भी नहीं। तो भाई हमारी नंबर वन पर कार वही आ जाती है हमारी पोर्शा SUV, और भाई बाकी सारी कार यहीं पर खड़ी हुई हैं। अभी मैं आपको जाकर दिखाता हूँ कि भाई क्या क्या है। भाई हमारी जो सबसे कम दूर जाने वाली कार है वो है फन रेसिंग वाली, फिर हमारा ट्रैक्टर टम्पू, ट्रैक्टर टम्पू नहीं ट्रैक्टर ट्रेलर, फिर ये गाड़ी जो ख़त्म हो चुकी थी, फिर ये है टर्जो हमारी बहुत आगे आ गई थी यार। भाई ये गाड़ी भी बहुत सही आई थी, लेकिन मतलब उसका कांच वाँच कुछ नहीं फूटा, या दो फटी हुई गाड़ी पड़ी हुई है। ये है हमारी नंबर तीन की गाड़ी और ये है हमारी नंबर दो की गाड़ी, बहुत ही जानदार। भाई ये है हमारी नंबर एक की गाड़ी। हमेशा की तरह हमारी SUV पोर्शा, जिसको मैं लेकर फिर से जा रहा हूँ जंप करने के लिए। एंड लेट्स सी इस कंडीशन में ये गाड़ी कितना लंबा जंप कर पाती है, क्या ये एफ वन रेसिंग वाली कार को हरा पाएगी इस कंडीशन में जब इसमें धुआं उठ रहा है। भाई ये हमारा होने वाला है इस वीडियो का लास्ट जंप। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, मोटिवेशन मिलती है। वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना उन दोस्तों के साथ जिनको ये वीडियो पसंद आने वाली है। तो भाई लेट्स सी ये वाला जंप देख कर जाना कि कैसा रहने वाला है, क्या ये एफ वन रेसिंग कार को बीट करने वाली है या नहीं। दोनों ही केस में ये हमारी होने वाली है बेस्ट कार, बिकॉज ये ऑलरेडी जीत चुकी है यार, ये दूसरी बार जारी जंप करने के लिए। और भाई इसकी स्पीड काफ़ी कम थी जब इसने जंप किया, मुझे नहीं लगता कि ये एफ वन रेसिंग कार को भी बीट कर पाएगी, बट ऑलमोस्ट उसी के रोड पर चल रही है और ऑलमोस्ट पहुंचने वाली। भाई हो गया हो गया हो गया, नहीं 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 रह गया यार। तो भाई उस फैक्ट्री के अंदर जाकर ये गिर गई है जहाँ पर वो जिस फैक्ट्री के पास वो खड़ी खड़ी थी। इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। अपने घर वालों को रखो ध्यान, बाय बाय।